रोस वाटर ब्यूटिफुल स्कीन पाने के लिए कोई जादोई चीज से कम नहीं है चाहे आपके स्कीन ड्राइ हो, नॉर्मल हो या फिर ओईली हो हर टाइप के स्कीन को ब्यूटिफुल बनाने का काम करता है रोस वाटर क्योंकि रोस वाटर के अंदर बहुत सारे अच्छे गुण होते है जो हमारी तवचा की देखभल के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होते है इसे लिए कई सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्स में भी आपने देखा होगा कि रोस वाटर का यूज होता है रोस वाटर को आपकी तवचा और बालों पे इस्तिमाल करने से आपकी तवचा और बालों को कई सारे फाइदे मिलते है साथी कई सारे ऐसे तरीके हैं जिसकी मदद से आप रोस वाटर को अपनी तवचा और बालों पे इस्तिमाल कर सकते हो तो चलिए आज की वीडियो में देखते हैं कौन से हैं वो फाइदे और कौन से हैं वो तरीके जिसकी बदद से आप रोज वाटर को अपती तवचा पे और बालों पे इस्तिबाल कर सकते हो और आपको मिलेंगे जादोई एफेक्ट तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं रोज वाटर को चहरे पर इस्तिमाल करने का सबसे सांधर तरीका यह है कि रोज वाटर को आप डाइरेक्ली अपने चहरे पे स्प्रे करें आप इसको मेकप के उपर भी स्प्रे कर सकते हो यह अपके चहरे को एक ब्राइट सी चबक देगा और अपने दिन को फ्रेज और हाइडरेटेट बनाए रखने के लिए आप अपनी स्किन केर रूटीन में रोज वाटर को ज़रूर से एड़ कीजिए अगर आपके बाल बहुती स्यादा ड्राइ और करली हो गये है तो बराबर मातरा में यानि के सैम इकुल कॉंटिटी में आपको रोज वाटर और गिल स्रेन को लेना है दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इस मिक्सचर को एक कॉटन बॉल यानि की रूई की मदद से अपनी जड़ो यानि की स्केल्प पे लगाना है दस से पंधरा मेरी तक आपको इसकी मसाज करनी है अपनी स्केल्प में और फिर तीस मिनिट के लिए उसको अपने बालों में रहने देना है और उसके बाद सैम्पो कर लेजिए फ्रेंड्स रोस वार्टर का इस्तेमाल आप एक क्लिंजर के रुप में भी कर सकते हो इसके लिए फेस वास से अच्छे से अपना चेहरा दोने के बाद एक चमच रोस वार्टर के अंदर दो से तीन ड्रॉप स्किल्सरिन के मिलाईए अब इस मिक्सचर को अपने पूरे चे अब इस कॉटन बॉल को अपनी आखों के उपर र रख दीजिए उसको रहने दीजिए ये आपके आखों की सुझन को कम कर देगा अगर आपकी आखे लाल हो जाती है तो उसको भी ठिक करेगा साथी साथ आपकी आखों को भी फ्रेस बना देगा फ्रेंड्स बाल दोने के बाद रोस वाटर का इस्तेमाल आप कंडिशनर की रूप में भी कर सकते हो ये आपके बालों को बहुत ही गहराई से कंडिशनिंग देता है और एक हल्दी वाली चमक आपके बालों पर लेके आता है फ्रेंड्स ठंडे गुलाब जल के अंदर रूई को गिला करके अपने चहरे पे लगाने से इसके जो कसेले गुण होते हैं ये आपके चहरे पे जो लाज ओपन पोर्स हो गए होते हैं उसको स्मॉल करता है साथे साथ दिवी देर आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से टोन औ दल लगाए तीस मिनिट तक इसको रहने दीजिए और फिर साथ पानी से अपना चहरा दो लीजिए इससे आपके पिंपल की प्रब्लेम बिल्कुल सॉल हो जाएगी आपके पिंपल्स को बिल्कुल ठीक कर देगा रोज वाटर एक बहुत ही अच्छा मैकप रिमूवर है इस बहुत ही अच्छे से मॉस्टराइज भी करेगा धूप की वज़न से आपको जो टैनिंग हो गई होती है उसको हटाने में भी रोज वाटर आपकी बहुत ही ज्यादा मदद करता है इसके लिए आपको बेसन के अंदर रोज वाटर और कुछ बूंदे निमू के रस्त की मिल अब इस पेस को आपको जिधर भी टैनिंग होई है मतलब कि अपकी हथो पे चहरे पे जिधर भी अपको टैनिंग है उदर लगा लेना है और इसको पंदरा में तक रहने देना है यह संसे जो टैनिंग होई होती है उसको बहुत ही आसानी से हटा डिता है फ्रेंड अगर आपने पोरहेट पे मतलब के इधर लगा सकते हो यह आपके स्ट्रेस को कम करेगा यह है रोज वाटर को इस्तेमाल करने के दस फाइदे आपकी तवच्छा और बालों के लिए आपको पसंद आये होंगे और काफी यूसफुल भी रहेंगे आपके लिए तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना नोटिविक से मेल को अन कर लेना ताकि ऐसे ही नेचरल स्किन के रिमीडिज आप आगे भी देख पाओ मिल देहें नेक्स अच्छे से वीडियो में अपना बहुत-बहुत क्या रखे थेंक्यो सो मुच फॉचिंग बाई सीव सूर